हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम कक्षा छः विषय विज्ञान की कार्यपत्रक 24 करेंगे। दिनांक है इसकी 28 सितंबर 2021, विषय है भोजन के घटक। तो शुरू करते हैं। उससे पहले प्लीज़ हमारे चैनल Mindboostingclasses को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और उसके साइड में जो बेल आइकन है उसको भी ऑल पर दबा दीजिएगा, जिससे आपको हमारे आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिल सके। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। आज की वर्कशीट का प्रश्न एक क्या है देखिए। नीचे कुछ पौधे दिए गए हैं जिन्हें हम भोजन के रूप में उपयोग करते हैं, कृपया सूची में कुछ और जोड़ें। तो देखो कौन-कौन से हैं, ये आलू है, ये पालक है, टमाटर, गेहूँ, मूंगफली, पत्ता गोभी, प्याज और गाजर। ठीक है, ये ये सारे आपको दे रखे हैं। अब इनमें आप कुछ और भी अपनी तरफ से जोड़ सकते हैं। ठीक है, अभी हम करेंगे क्वेश्चन को। हमारे द्वारा ग्रहण किए जाने वाले भागों के अनुसार उन्हें समूह में बांटें। समूह में बांटना है, जैसे मैंने ऑलरेडी देखो बांट रखे हैं, आंसर के तौर पर लिख रखे हैं आपके लिए। जैसे देखो इन ऊपर दिए गए ये जो अभी मैंने आपको बताया, इनमें से जो बीज है उसे बीज की जगह पर लिखेंगे, पत्तियां, फल और तना। ठीक है, जो बीज है उसे बीज की जगह पर लिखेंगे आप, जो फल है वो फल की जगह पर आएगा, पत्तियां हैं पत्तियों की जगह पर आएगा, तने जो तना है वो तने की जगह पर आएगा। ठीक है, तो इस तरीके से जो है आपको ये क्लासिफाई करना है। ठीक है, और अपनी तरफ से भी कुछ और जोड़कर यहाँ लिखना है। तो देखो जैसे गेहूं, चावल ये तो बीज हो जाते हैं, फल में मूंगफली, टमाटर और अंजीर आ जाता है, अंजीर मैंने खुद से जोड़ा है। उसके बाद यहाँ पर मैंने चावल खुद से जोड़ा है। पत्तियों में पालक, पत्ता गोभी और धनिया, धनिया यहाँ खुद से जोड़ा गया है मैंने। ठीक है, तने में देखो आलू प्याज ऑलरेडी दे रखे थे, अदरक आप खुद से लिख सकते हैं। ठीक है, तो आलू प्याज अदरक, तो हर किसी में मैंने एक एक जोड़ दिया है और बाकी के जो थे वो क्लासीफाई कर दिए हैं, डिवाइड कर दिए हैं उनके आधार पर। जैसे बीज गेहूं चावल, फल मूंगफली टमाटर अंजीर, पालक पत्ता गोभी धनिया पत्तियों में आ जाएंगी और तने में आलू प्याज और अदरक आ जाएगी हमारी। ठीक है, तो इस तरीके से ये जो टेबल है आप लोग भर लेंगे, बहुत आसान है। उसके बाद आपका प्रश्न दो क्या दिया गया है, दिए गए चित्र में से उसकी मुख्य सामग्री और उसके स्रोत को सूचीबद्ध करें। ठीक है, तो देखो पहला ये जो है खाद्य पदार्थ वो कौन सा है देखते हैं। ये जो है आलू के पराठे हैं, तो यहाँ आप देखो ये तो है अचार, ठीक है, अचार लिख दीजिए। और ये जो है आलू के पराठे और यहाँ छोले की सब्जी है, तो आप लिख सकते हैं आलू पराठा और छोले। ठीक है, I hope आपको दिख रहा होगा, यहाँ मैंने लिख रखा है आलू पराठा और छोले। उसके बाद ये क्या है, ये साबूदाना खिचड़ी है, तो इसके आगे आप लिख देंगे साबूदाना खिचड़ी। ठीक है, तो ये आपकी साबूदाना खिचड़ी हो जाएगी। ऐसे आपको टेबल बनानी है। खाद्य पदार्थ चाहे पिक्चर ड्रॉ करिए या ना करिए, लेकिन ये लिख ज़रूर दीजिए कि खाद्य पदार्थ में यहाँ पर आलू पराठा और छोले हैं और यहाँ पर साबूदाना खिचड़ी है। अब इसकी सामग्री, पांच सामग्री लिखनी है और इसके स्रोत लिखने हैं। तो इसमें देखो सामग्री लिखने में आप क्या कर सकते हैं, मैं सहायता कर सकती हूँ माँ, तो माँ की सहायता ले सकते हैं, आपकी जो मदर है उनकी सहायता आप लोग ले सकते हैं सामग्री लिखने में। ठीक है ना।
वैसे मैंने लिख ली है आप लोगों के लिए, देखो ये जो आलू पराठा और छोले हैं वो किससे बनते हैं? आटा, उबले आलू, छोले, प्याज, टमाटर, अमिया और मसाले, ठीक है। और ये जो साबूदाना खिचड़ी है वो साबूदाना, मूंगफली, कड़ी पत्ती, सेंधा नमक, साबुत लाल मिर्च, हरी मिर्च, ठीक है, इन सबसे साबूदाना खिचड़ी बनती है। और आप चाहें तो इनमें से दो तीन कम भी कर सकते हैं, ठीक है। और स्रोत लिख लेते हैं। स्रोत में देखो ये जो है विटामिन सी का बहुत अच्छा स्रोत है और कार्बोहाइड्रेट साबूदाना खिचड़ी से बहुत हमें मिलती है। साबूदाना में कार्बोहाइड्रेट होता है, आलू में विटामिन सी बहुत होता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप लोग लिख लीजिएगा। तो वर्कशीट आज की यहीं फिनिश होती है। देखिए आसान वर्कशीट ही, आशा करती हूँ आपको समझ आई होगी। वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।